हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने Study 24 Jharkhand YouTube channel में। दोस्तों, आज फिर से झारखंड बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड के छात्रों के लिए चार चार लेटेस्ट अपडेट निकल करके आए हैं। और यहाँ पर जो हम लोग देख रहे हैं स्क्रीन में, सबसे पहले ये जो लेटेस्ट अपडेट है कि आवासीय विद्यालयों की प्रवेश परीक्षा का फॉर्म भी आज से भरे जाएंगे। यह भरने की प्रक्रिया आज से शुरू होगी। तो इसमें क्या लेटेस्ट अपडेट है, क्या लिखा हुआ ये आप तक पहुंचाऊंगा। इसके बाद अगला जो दूसरा हम लोग देखते हैं कि 9 से 16 जुलाई तक विलंब शुल्क के साथ आवेदन भरे जाएंगे। मध्यमा परीक्षा के लिए आज से करें ऑनलाइन आवेदन। दोस्तों, ये जो माध्यमा परीक्षा होता है यह संस्कृत के झारखंड एकेडमिक काउंसिल के संस्कृत के पढ़ने वाले छात्रों के लिए होता है। तो इसमें क्या लेटेस्ट अपडेट है ये मैं दूंगा आपको। इसके बाद इसके लिए जो विज्ञप्ति है वह भी निकल चुका है, जो यहाँ पर हम लोग स्क्रीन में देख रहे हैं। झारखंड अधिविद्य परिषद रांची की ओर से निकला है। मध्यमा परीक्षा 2021 के लिए पंजीयन एवं परीक्षा आवेदन प्रपत्र जमा करने संबंधी सूचना। साथ ही साथ आगे जो हम लोग देखते हैं विज्ञप्ति, वह भी है झारखंड बोर्ड के छात्रों के लिए जो आवासीय विद्यालयों में नामांकन से संबंधित है। तो इसको हम लोग पूरा डिटेल से देखेंगे। और आगे जो हम लोग देखते हैं, बीते वर्ष जो स्क्रीन में देख रहे हैं, बीते वर्ष बारहवीं में फेल छात्रों की परीक्षा पर फैसला जल्द। तो बारहवीं के छात्रों के लिए जो एग्जाम होगा उस पर फैसला कब आएगा, क्या होगा, इसके बारे में भी मैं भी बताऊंगा। और साथ ही साथ कल भारत के शिक्षा मंत्री, हमारे जो शिक्षा मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक, उन्होंने छात्रों को संबोधित करते हुए, ऑनलाइन संबोधित करते हुए सीबीएसई रिजल्ट से असंतुष्ट छात्रों को अगस्त में मिलेगा वैकल्पिक परीक्षा देने का मौका, ये कहा है। तो इसमें क्या लेटेस्ट अपडेट है, तो ये चारों अपडेट पूरा डिटेल से आप तक पहुंचाऊंगा। और दोस्तों, आपके लिए सबसे पहला जो लेटेस्ट अपडेट है कि 9 से 16 जुलाई तक विलंब शुल्क के साथ आवेदन भरे जाएंगे। यहाँ पर स्क्रीन में देख रहे हैं, मध्यमा परीक्षा के लिए आज से करें ऑनलाइन आवेदन। और इसमें क्या लिखा हुआ है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने मध्यमा परीक्षा 2021 के लिए ऑनलाइन आवेदन भरने की तिथि घोषित कर दी है। 26 जून से 8 जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन भरा जा सकेगा। और आगे जो हम लोग देखते हैं कि वहीं 9 से 16 जुलाई तक विलंब शुल्क के साथ मध्यमा के आवेदन भरे जाएंगे। मध्यमा परीक्षा 2021 के लिए रजिस्ट्रेशन के साथ सभी छात्र छात्राएं आवेदन कर सकेंगे और छात्र छात्राओं को पंजीयन शुल्क और परीक्षा आवेदन प्रपत्र के विभिन्न शुल्क भी देना होगा। तो ये है। इसके बाद इसी में और भी दिया हुआ है कि आपका फी कितना लगेगा, फी क्या लगेगा और भी सारा डिटेल अगर आप जानना चाहते हैं तो ये जो स्क्रीन में देख रहे हैं झारखंड एकेडमिक काउंसिल का विज्ञप्ति, इसको मैं फुल स्क्रीन में कर देता हूं। इसे एक आप लोग जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसको पढ़ लीजिएगा।
तो आगे अगला जो लेटेस्ट अपडेट है वो है आवासीय विद्यालयों की प्रवेश परीक्षा का फॉर्म भी आज से भरें। तो इसमें क्या दिया हुआ है इसको हम लोग देखते हैं। यहाँ दिया गया है कि तीन आवासीय विद्यालयों में नामांकन के लिए होने वाली प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भी सोलह जून से सत्रह जुलाई तक यहाँ जो देख रहे हैं कि चलेगी। और नेतरहाट आवासीय बालक विद्यालय की तर्ज पर संथाल परगना के दुमका और कोल्हान प्रमंडल के चाईबासा में आवासीय बालक विद्यालय और इंदिरा गांधी बालिका विद्यालय की तर्ज पर दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल के आगे जो इसमें देखते हैं कि रांची में आवासीय बालिका विद्यालय के लिए आवेदन भरे जाएंगे ऑनलाइन और छात्र छात्राएं ऑनलाइन प्रवेश पत्र 31 जुलाई से डाउनलोड कर सकेंगे। इसमें लिखित परीक्षा ओएमआर सीट के माध्यम से होगी और हर स्कूल के लिए 100 सीट निर्धारित है और उसी में मेघा कर्म में आने वाले छात्र छात्राओं का चयन किया जाएगा और प्रवेश परीक्षा दो पारियों पालियों में होगी। दोस्तों इसका जो नो, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो ये है और इसे आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं। अगला जो हम लोग लेटेस्ट अपडेट देखते हैं वो है बीते वर्ष बारहवीं में फेल छात्रों की परीक्षा पर फैसला जल्द। सीबीएसई बोर्ड के बारहवीं के छात्रों के जो फेल हुए थे छात्र 2020 में, तो उनकी परीक्षा ली जाएगी और इसको लेकर के जो सीबीएसई बोर्ड है वो फैसला ले रही है कि कब एग्जाम लिया जाएगा और इसको लेकर के हिंदुस्तान हेल्पलाइन की ओर से ये काउंसलिंग किया जा रहा है। और उसमें जो हम लोग देखते हैं कि डॉक्टर राजेश्वरी कापड़ी, प्रिंसिपल सर्वोदय कन्या विद्यालय दलदलपुरा दिल्ली, इनकी ओर से कहा गया है कि ऐसे सीबीएसई के बारहवीं छात्रों के लिए जो पिछले साल फेल हो गए थे उनके लिए परीक्षा जल्द ली जाएगी और इसका फैसला जल्द आने वाला है। इसके बाद दोस्तों भारत के जो शिक्षा मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक, उन्होंने कल सीबीएसई बोर्ड के जितने भी छात्र हैं उनको संबोधित किया और उन्होंने उसमें स्पष्ट रूप से कहा है कि सीबीएसई से सीबीएसई का जो रिजल्ट जारी होगा उससे जो भी छात्र असंतुष्ट होंगे उसके लिए वैकल्पिक परीक्षा देने का मौका मिलेगा। मतलब कि जितने भी असंतुष्ट होंगे सीबीएसई के उनको फिर से परीक्षा देने का मौका दिया जाएगा और जब सीबीएसई में दिया जाएगा तो संभवतः Jharkhand बोर्ड में भी उसको फॉलो किया जाएगा और Jharkhand के भी मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्रों को बोर्ड परीक्षा देने का मौका दिया जाएगा जो असंतुष्ट होंगे। तो दोस्तों ये आज आपके Jharkhand बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड के छात्रों के लिए चार चार लेटेस्ट अपडेट थे और इसी तरह के आपके लिए जो भी लेटेस्ट अपडेट होंगे इसी तरह से इस Study 24 Jharkhand YouTube channel के माध्यम से आप तक पहुंचाऊंगा। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि अब तक आप लोगों ने इस Study 24 Jharkhand YouTube channel को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके रख लें और इसके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you.